Hello everyone, today we are going to start chapter 4 for BA second semester political science which is named as political culture. And in this chapter we learn what is the meaning of political culture कि Political Culture का क्या मतलब होता है, what are its characteristics, इसकी क्या विशेषताएं हैं and what are different kinds of political culture, ये कितने प्रकार के होते हैं डिफरेंट डिफरेंट Political Culture. आपसे मैं एक चीज़ पूछना चाहती हूँ कि आपको जो बाकी तीन चैप्टर जिस तरीके से आपको कंसेप्ट क्या आपको समझ आया कि क्या पावर होती है, क्या लेजिटिमेसी होती है, क्या अथॉरिटी होती है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना कि आपको कंसेप्ट जिस तरीके से समझ आया है, कितना आपको आया है और क्या आप इम्प्रूवमेंट क्या चाहते हो, आपको किस चीज़ में प्रॉब्लम आई है उस चीज़ को समझने में। देखो जो हमारा मेन पर्पस है ना चैप्टर को कंसेप्ट को समझना होता है। बाकी अगर आपको पावर का मतलब ही नहीं समझ आया, आप उसको रट्टा मार के याद करे जा रहे हो तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आप बुक में दो लाइनें आप याद करके जाओगे, ठीक है, चार लाइनें का क्वेश्चन आप अटैम्प्ट कर दोगे, उसमें अपने आप बना बना के लिख दोगे। ऐसे फिर आप आगे के लिए सेकंड सेमेस्टर, आपका fourth semester, six semester, fifth semester में आपको आगे हेल्प इन्हीं चैप्टर से ही मिलेगी। क्योंकि अगर आपके बाद में क्या है, इंडियन गवर्नमेंट आ जाएगा आपके पास, उसके बाद पॉलिटिकल सिस्टम आएगा, कंपैरेटिव गवर्नमेंट आएगी फिफ्थ सेमेस्टर में, और सेकंड आपका जो सेकंड सेमेस्टर रिलेटेड जो आपका सिक्स सेमेस्टर आएगा उसमें आएगा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। अगर आपको यहीं आपके कंसेप्ट्स क्लियर नहीं होंगे, पावर स्ट्रगल क्या है, पावर क्या है, अथॉरिटी क्या है, तो आप आगे समझ के कर ही नहीं पाओगे। आपको वही याद रहेगा कि दो लाइनें डेफिनेशन पढ़ के जानी है, याद करके जानी है, पॉइंट पॉइंट आगे कैरेक्टरिस्टिक्स के याद कर लेंगे, अंदर कुछ भी लिख देंगे। ऐसे आपको पासिंग मार्क्स या फिफ्टी परसेंट मार्क्स ही ऐसे बच्चों के आते हैं। अगर आपने अच्छे से कंसेप्ट समझ के करोगे, विद एग्जाम्पल्स आप उन्हें समझाओगे, तो आपके ninety marks, eighty five marks, ninety two ऐसे ऐसे मार्क्स आपके आ जाते हैं। और ये परसेंटेज बहुत आपको आगे ग्रेजुएशन की हेल्प करती है। अगर आप विद डिस्टिंक्शन अपनी ग्रेजुएशन पास करते हो, आपको कहीं अच्छी जगह एडमिशन जब भी मिलता है। तो आप यही कमेंट सेक्शन में मेरे को बताओ कि आपको जो बाकी जो कंसेप्ट आपको समझ आया है, जिस तरीके से मैंने आपको बताया है कि क्या पावर है, क्या अथॉरिटी है, क्या लेजिटिमेसी है। आपका मेन पर्पस होना चाहिए कंसेप्ट को समझना, बाकी चीज़ें आपकी हो जाएगी। आज तो हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं what is meaning of political culture, कि Political Culture क्या होता है। इसे पढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए पॉलिटिकल क्या होता है और कल्चर क्या होता है, डिवाइड करके। कल्चर का मतलब, पॉलिटिकल का मतलब क्या होता है, रिलेटेड टू पॉलिटिक्स। कोई भी चीज़ होएगी जो पॉलिटिक्स से रिलेट करेगी वो आपका पॉलिटिकल है। और कल्चर क्या होता है, आपके वैल्यूज़, बिलीफ सिस्टम, आपका व्यू पॉइंट। तो आपका पॉलिटिक्स से रिलेटेड क्या बिलीफ सिस्टम है, क्या कल्चर है, वो आपका हो जाता है Political Culture. तो यही आप मीनिंग देखोगे Political Culture का जो इन्होंने समझा रखा है।
The concept of political culture is, पहले आप इंट्रोडक्शन में जो लाइंस लिखोगे आप वो आपने यहाँ तक लिखनी है। The concept क्या है Political Culture का, the contribution important change introduce in the study of political science में जो ट्वेंटियथ सेंचुरी में इन्होंने डिस्कवर किया है। It was in 1956 that American political scientist, कौन से American political scientist, political scientist होते हैं जो रिसर्च करते हैं पॉलिटिक्स में, वो कौन थे? Gabriel Almond uses this concept for the first time, इन्होंने ये कंसेप्ट यूज करा है इन his essay. उनका एसे कौन सा था? Comparative political system. यहाँ तक आप लिखने के बाद आप सीधा आ जाओगे मतलब क्या होता है पॉलिटिकल सिस्टम कल्चर का। Political Culture क्या होता है? तो सम टोटल ऑफ पीपल के बिलीफ, कि लोगों का क्या विश्वास है, वैल्यू क्या है, उनका व्यू पॉइंट क्या है एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल सिस्टम से रिलेटेड और पॉलिटिक्स से रिलेटेड, वो कैसा विश्वास रखते हैं, सरकार किस तरीके की होनी चाहिए, डेमोक्रेसी डिसाइड कर रहे हैं वो, डिक्टेटर डिसाइड कर रहे हैं, मोनार्की डिसाइड कर रहे हैं, वो उनके कल्चर पे और उनकी वैल्यू पे डिपेंड करता है। अगर मैं डेमोक्रेसी को नॉर्थ कोरिया जो डिक्टेटरशिप कंट्री है वहाँ जाके एस्टैब्लिश करना चाहूँ, वो कभी सक्सेसफुल नहीं होगी, क्योंकि वहाँ के लोगों के जो जहन में यही बात बैठ चुकी है कि हमारे ऊपर एक डिक्टेटर ही राज करेगा। ठीक है, तो आप वहाँ जल्दी से डेमोक्रेसी इस्टेब्लिश नहीं कर सकते, आपको पचास साल सौ साल पता नहीं कितने साल लग जाएंगे वहाँ डेमोक्रेसी लाने लाने में, क्योंकि वहाँ वहाँ के लोगों का कैसा बिलीफ सिस्टम है कि जो वो चीज़ करते आ रहे हैं उनका वैसी बिलीफ सिस्टम बन जाता है, उनका वैसी वैल्यू सिस्टम बन जाता है। ठीक है, उसे चेंज होने में बहुत टाइम लग जाता है। तो Political Culture का मतलब क्या होता है? तो सम टोटल ऑफ पीपल के बिलीफ क्या है, उनके उनके वैल्यूज़ क्या हैं, उनका क्या व्यू पॉइंट क्या है, डिवोशन क्या है, फीलिंग क्या है उनके पर्टिकुलर पॉलिटिक्स से रिलेटेड, ये आपका Political Culture होता है। उसके बाद आप कोई दो डेफिनेशन इसकी याद कर लो जो आपको इजी लगती है, वो आप इसकी डेफिनेशन देख सकते हो। उसके बाद आता है कंक्लूजन। कंक्लूजन में से आपको मतलब पता लग जाता है Political Culture का। देखो ना, Political culture is a set of beliefs, values, emotion and viewpoint of people about the political system of a country. These values, beliefs and sentiments have bearing on the political system of a state. एक स्टेट के ये वैल्यू सिस्टम होते हैं। जैसे आज इंडिया में क्या है, फॉर एग्जांपल हम बोलते हैं कास्ट पे बेस पे वोट डल रही है। किसी और कंट्री में आपने ये सुना है कि अमेरिका में कास्ट के बेस पे वोट डलती है, रिलीजन के बेस पे वोट डल रही है? आपने सुना है कि अमेरिका में सुना हो, you England में सुना हो कि कास्ट बेसिस पे वोट डल रही है? कभी नहीं सुनोगे आप, क्योंकि उनका Political Culture बिल्कुल डिफरेंट है। Political Culture उनकी हिस्ट्री पर डिपेंड करता है, हमारी हिस्ट्री कैसा है, हमारा इतिहास कैसा है, हमारा स्ट्रगल कैसा है इंडिपेंडेंस का, और उनका कैसा है। वो उन चीज़, वो क्लास सिस्टम पे फोकस करते हैं कि एक क्लास वाले एक क्लास को वोट देते हैं, मिडिल क्लास वाले मिडिल, अगर बंदा खड़ा होगा उससे देंगे, टॉप वाले टॉप को। वहाँ आप वेस्टर्न कंट्रीज पे फॉलो देखोगे, अगर फॉलो उन्हें कर रहे हो तो वहाँ क्या होता है, वेस्टर्नाइजेशन में आपका क्लास सिस्टम है, और जो इंडिया का सिस्टम है वो कास्ट सिस्टम पे डिपेंड करता है।
रिलीजन पे डिपेंड करा हमारा पॉलिटिकल सिस्टम। तो आगे हम जब टाइप्स पढ़ेंगे ना Political Culture की, उसमें ये डिस्कस करेंगे। आपने एग्जाम्पल के साथ और टुडे सोसाइटी के साथ जोड़ के अपने Political Science को पढ़ना है, क्योंकि Political Science सोसाइटी से रिलेटेड ही तो है, कोई ये साइंस के फॉर्मूले तो है नहीं जो आप एक लेबोरेटरी में टेस्ट कर रहे हो, आप ये सोसाइटी पे टेस्ट कर रहे हो। तो इसे आप एग्जाम्पल के साथ पढ़ो और उसको एग्जाम्पल सोचो कि क्या है वो कल्चर, कहाँ आपको ये चीज़ मिल रही है जो बुक के अंदर लिख रखी है। ऐसे आपको ये लाइफ टाइम आपको कंसेप्ट याद रहेगा, आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कभी भी। जो बच्चे यूपीएससी की तैयारी करें, सिविल सर्विसेज की तैयारी करें, उन्हें आगे जैसे आपको ऐसे वहाँ लिखने को आता है यूपीएससी में, अगर आप लिखोगे changing political culture is a Indian trend, आप ऐसे लिख दो, आप यहाँ करेक्टरिस्टिक्स आप उसकी लिखनी शुरू कर दोगे, आप इंडिया से रिलेटेड ही लिखोगे ना कि क्या चेंज क्या आया। जब आपको पता ही नहीं होगा Political Culture क्या था इंडिया का, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ही नहीं आपको अगर पता होगा तो आप उसका फ्यूचर ट्रेंड और या इमर्जिंग ट्रेंड कैसे लिखोगे। तो आपको यहाँ मेन फोकस है कंसेप्ट पे रखना है, बाकी चीज़ें हो जाएंगी आपकी। तो यहाँ से आपको इसका मतलब पता लग जाएगा। देखो यहाँ बोला गया this is a reason that the democratic government successful in one state but is not utter failure in the other में हो जाती है। अब आपके पास आता है करेक्टरिस्टिक्स क्या है Political Culture के। Political Culture एक यूनिवर्सल कंसेप्ट है। यूनिवर्सल देखो कैसे है, यूनिवर्सल का मतलब है हर कंट्री में Political Culture होता है। मैं ये नहीं बोल सकती कि सिर्फ हमारी ही कंट्री है, यहीं लोगों के बिलीफ है। आप पाकिस्तान जाओ वहाँ के लोगों के अलग बिलीफ है, आप चाइना जाओ वहाँ के लोगों के अलग बिलीफ है। तो हर किसी का अपना पॉलिटिकल सिस्टम है, क्योंकि ये पॉलिटिकल सिस्टम हर कंट्री में होता है, Political Culture हर कंट्री में होता है, चाहे वो डिफरेंट ही हो जाए, पर ये यूनिवर्सल है, आपको हर जगह मिलेगा। कोई ऐसा पॉलिटिकल सिस्टम नहीं हो सकता जिसका Political Culture ना हो। उसके बाद है political culture is a comprehensive concept है। कॉम्प्रिहेंसिव मतलब कि इसमें हर चीज़ इंक्लूड होती है। आपका क्या इंक्लूड होएगी, ड्रेस, कस्टम, कन्वेंशन, बिलीफ, उनकी values of life. Political culture includes a political culture, political consciousness कैसी है, पॉलिटिकल कंडक्ट कैसे करते हैं वहाँ के लोग, उनकी वहाँ से उससे रिलेटेड वैल्यूज़ क्या है, उनका व्यू पॉइंट क्या है। ये कॉम्प्रिहेंसिव कंसेप्ट है, इसमें हर चीज़ इंक्लूड है, सिर्फ एक चीज़ नहीं इंक्लूड है। कल्चर से रिलेट करके आपने पढ़ना, अगर कोई सोशियोलॉजी वाला स्टूडेंट होएगा वो उससे कनेक्ट कर रहा होगा आसानी से। एवरी पॉलिटिकल सिस्टम है डिस्टिंक्ट कल्चर, जैसे हर कंट्री का अपना अलग Political Culture होता है। जैसे a liberal democratic political system possess their own distinct political culture, absolute political system possess a different political culture. Absolute वाला को अलग होएगा, लिबरल वाला को अलग, different country different political culture. अब उसके बाद क्या होता है, political culture is a general culture. Political culture क्या आपका एक जनरल कल्चर है, जैसे कि एवरी कंट्री पोजेस कर रहा है आपका अप, अपना एक common culture, and the political culture जो है वो पार्ट है उस जनरल कल्चर का, उससे बाहर नहीं है, ये उसका सब कल्चर बन जाता है जनरल कल्चर। कल्चर में आपका आ रहा है सोशल कल्चर एक बड़ा कंसेप्ट है, जिसमें आपका आएगा सोशल इकोनॉमिक कल्चर, कि वहाँ आज भी खेती बाड़ी कर रहे हैं क्या, उनका इकोनॉमिक क्या है, सोशल कल्चर उनका क्या है, Political Culture क्या है। तो जो Political Culture है वो उसका कल्चर का ही, जनरल कल्चर का ही पार्ट है।
उसके बाद देखो क्या आता है, political culture influence political system. जैसा Political Culture होगा वैसा वहाँ का पॉलिटिकल सिस्टम होगा। For example is people lack political consciousness, अगर लोगों में पॉलिटिकली समझ कॉन्शियसनेस ही नहीं है और वो रन कर रहे हैं डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में, वेल टू बी डाउटेड कि अगर वो है ही नहीं, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का मतलब क्या, पार्टिसिपेंट गवर्नमेंट होती है, लोगों पार्टिसिपेंट वहाँ के लोग भी पार्टिसिपेट कर रहे हैं गवर्नमेंट के। अब यहाँ है कि पैसे डाल के वोट डाल रहे हो तो आप ये डेमोक्रेसी है सक्सेसफुल, आप ये देखो। तो इसलिए बोल रहे हैं कि इन्फ्लुएंस करता है Political Culture, जैसा उनके बिलीफ सिस्टम वैल्यू है उस तरीके के पॉलिटिकल सिस्टम को भी प्रभावित करता है वो। Political culture has its own sub culture. अब एक Political Culture के अपने सब कल्चर्स होते हैं, वो कैसे होते हैं? For example each political system possess करता है एक running class and a ruled class. एक रनिंग होती है जो राज जो उपदेश दे रही है, रूल्ड क्लास होती है उन उपदेशों का पालन कर रही है। देखो रूलिंग क्लास कौन सी है, अब यहाँ बोली गई है एलीट क्लास होती है। Political culture is different from the that of ruled class से अलग होता है उनका। The reason of this difference is that the interest जो उनके डिफरेंट होते हैं। उसके बाद आपके पास सेवन्थ पॉइंट आता है, the concept of political culture is of subjective nature. जो कंसेप्ट है Political Culture का वो एक सब्जेक्टिव नेचर है, मतलब the nature of the concept है जो Political Culture का सब्जेक्टिव क्यों है, क्योंकि हम एनालाइज कर रहे हैं डिफरेंट Political Culture को। As a general rule study the view point and sentiment, लोगों के हम सेंटिमेंट्स को समझ रहे हैं, उनके व्यू पॉइंट को समझ रहे हैं पॉलिटिकल सिस्टम से रिलेटेड, इसलिए ये क्या है, एक सब्जेक्टिव नेचर है। Political Culture एट्थ पॉइंट क्या है, political culture is larger than constitutional structure. Constitution में आपका इंक्लूड होएगा, आपका लीगल रियलिटीज इंक्लूड होंगी। अगर आपका Political Culture की आप बात करोगे तो यहाँ आपका आएगा कि इसमें सब कुछ इंक्लूड होता है आपका सब कुछ, मतलब एसेंस उनके बिलीफ सिस्टम से रिलेटेड, उनकी वैल्यू सिस्टम से रिलेटेड, व्यू पॉइंट से रिलेटेड, पॉलिटिकल पॉलिटिक्स से कंसर्न सब कुछ इंक्लूड करेंगे वो। For example the constitution of India provides for universal adult franchise, सबको वो अठारह साल का जो भी अब अठारह साल या अठारह साल से ऊपर का होगा वोट डालने का अधिकार है। इस इन्फ्लुएंस बाय, अब वोट डाल कैसे रहे हैं वो, इन वोट के डाल रेस से, कास्ट सिस्टम पे, रिलीजियस बिलीफ्स पे और इकोनॉमिक कंडीशन पे। तो पॉलिटिकल कैसे, political culture is far larger than the constitutional structure से बड़ा है। कॉन्स्टिट्यूशन तो बोलता है कि अठारह साल से ऊपर वाला वोट डाल सकता है, लॉ बना रहा है कॉन्स्टिट्यूशन, पर उस अठारह साल से ऊपर वाला बंदा किस बेस पे वोट डाल रहा है, आपका Political Culture बन जाता है। ठीक है, political culture is a dynamic concept है, चेंज होता रहता है, dynamic changing with this time. जैसे सोशल, इकोनॉमिक और इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस होती रहती है। जैसे सती प्रथा थी उन्नीस सौ अठारह सौ शताब्दी में, वो बड़े जोर तौर पे थी। आज कहीं आपने सुना सती का केस, कोई सुन रहा है?
कि आप कोई कोई सती हो रहा, पॉपुलर चल रहा हो, ये सिस्टम नहीं, क्योंकि यहाँ हमने अपनी इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस के लिए डेवलप कर लिया, क्योंकि Political Culture, हमारा कल्चर चेंज हुआ तो पॉलिटिक्स पे भी चेंज आया है। पहले इस बेस पे वोट डालते होंगे, अगर हमने तो अब कास्ट सिस्टम को अगर हम छोड़ देंगे, दो सौ साल बाद देखेंगे अगर हम, तो लोग कास्ट सिस्टम पे भी वोट डालना बंद कर देंगे। और हम देखेंगे ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में लोग कास्ट पे वोट डालते थे, रीजन पे बेस पे वोट डालते थे, तो आने वाले टाइम में चेंज होता रहता है, हमारा कल्चर के साथ साथ Political Culture भी चेंज पे आता है। उसमें कंपोनेंट्स हैं, अगर अपने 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 सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना, अपने अपने सिलेबस, चाहे कोई भी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट ये देख रहा है, चाहे गुरु नानक देव जी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट देख रहा है वीडियो, चाहे Punjab University का स्टूडेंट देख रहा है, वो अपने अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग इसको चैप्टर को देखेंगे। उनके सिलेबस में जो है क्या मीनिंग करेक्टरिस्टिक्स है तो वो उतना पढ़ेंगे, काइंड्स हैं तो वो वो भी पढ़ेंगे, वो जिन जिन में मैं पूरा चैप्टर आपको एक्सप्लेन करूँगी, बाकी आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। कंपोनेंट्स ऑफ Political Culture में क्या है कि कॉग्निटिव ओरिएंटेशन होती है, so implied amount of knowledge when the people possess about political problems और ओरिएंटेशन। मतलब आप जैसे आप कॉलेज में जाते हो, सबसे पहले आपका तो ओरिएंटेशन प्रोग्राम, आपको सब कुछ बताते हैं कॉलेज के बारे में, ये है कॉलेज का इतने नंबर का टेस्ट होगा, ये कॉम्पिटिशन्स कराता है, ये ये स्पोर्ट्स कैटेगरी है, तो ओरिएंटेशन सबको सब कुछ उस बारे में बताते हैं। वैसे ही आपका कॉग्निटिव ओरिएंटेशन होती है Political Culture से रिलेटेड। उसके बाद आता है आपके पास effective orientation by we imply the amount of devotion interest of people toward their political system से रिलेटेड है ये कि उनका इंटरेस्ट दिखाना। For example the people in UK have an emotional affiliation with their past practices, उन्हें आज भी इमोशनल एफिलिएशन देते हैं वो अपने पास्ट प्रैक्टिसेस को। इवेल्युएटिव करते हैं कि देखना कितना प्रोग्रेस कर लिया, क्या चेंजेस आए हैं, ये ये है थर्ड पॉइंट। अब है कि पॉलिटिकल वैल्यूज डिपेंड करती है, क्या है पॉलिटिकल बिलीव्स, आप इन्हें देख सकते हो, वही रेपिटेशन है पॉइंट्स की, ठीक है। उसके बाद इमोशनल एटीट्यूड है। अब है factor which influence the formation of political culture, वो कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं आपके Political Culture को। हिस्टोरिकल फैक्टर, आपकी हिस्ट्री कैसी रही है वो आपके Political Culture को डिपेंड करेगी कि आपको कैसा Political Culture अडॉप्ट करोगे, आपकी हिस्ट्री पे डिपेंड करता है कंट्री की, कैसे आपने कौन आप कॉलोनी सिस्टम में रहे हो, किसी के अंडर आपने इंडिपेंडेंस कैसे आपको मिली है, कि आप शुरू से आज़ादी देश थे, ये सबको डिपेंड करता है, आपका हिस्टोरिकल फैक्टर में आएगा, ये डिपेंड करेगा आपका Political Culture को डिसाइड करने में। उसके बाद आपका आता है जोग्राफिकल फैक्टर की आपकी नेचुरल बाउंड्रीज है या आर्टिफिशियल बाउंड्रीज है, आप पे कितने बड़े आक्रमण हुए हैं, कितने राजाएं आए हैं यहाँ से, आपको क्या क्या इसमें मिनरल्स क्या रिसोर्सेज क्या है, तो इस पे भी डिपेंड करता है। लोगों का कैसा बिहेवियर है, तो जैसा बिहेवियर वैसा कल्चर, वैसा कल्चर वैसा पॉलिटिकल सिस्टम भी अडॉप्ट करेंगे वो। उसके बाद आता है सोशल फैक्टर डिपेंड करता है कि जैसे कास्ट सिस्टम, एजुकेटेड लोग होंगे वो कास्ट सिस्टम पे कभी वोट नहीं डालेंगे, क्या क्लास है, कास्ट है, रेस है, रिलीजन है। इकोनॉमिक फैक्टर, अमीरी गरीबी, अनएम्प्लॉयमेंट होगा, जो गरीब बंदा है उसे क्या लेना सरकार कौन आ रही है जा रही है, वो तो अपनी रोजी रोटी सही मतलब रखेगा, तो ये भी डिपेंड बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है। एजुकेशन का सिस्टम कैसा है, फिफ्थ पॉइंट है स्प्रेड ऑफ एजुकेशन।
रेडियो टेलीविज़न से आपको पता लग रहा है गवर्नमेंट की स्कीम्स के बारे में, ये आपको Political Culture पर बहुत डिपेंड करता है। जैसे आप फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी किसे बोलते हैं, मीडिया को बोलते हैं हम, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। थ्री जो पिलर्स हैं वो कौन कौन से, आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बताना कि थ्री पिलर्स ऑफ डेमोक्रेसी कौन से हैं। उसके बाद आपके पास न्यूज़पेपर, मैगजीन, ये भी मीडिया में ही आ जाते हैं। Ideological basis of political system के आइडियोलॉजिकल बेसिस क्या है पॉलिटिकल सिस्टम के। Every political system has it own ideological basis which influence करता है Political Culture को। For example if a political system is based on liberal democratic ideology पे अगर वो चल रहा है, they are the people will be politically more active होंगे, डेमोक्रेसी एक्टिव होंगे। तो ये एग्जाम्पल दिया। पॉलिटिकल पार्टीज जिस तरीके से बनी है, उनका मैनिफेस्टो का मेमोरेंडम क्या है, इस बेस पे Political Culture डिपेंड करता है कि वो इलेक्शन किस बेसिस पे लड़ते हैं। Contribution of internet, email and mobile phone, ये सब कुछ ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है, ग्लोबलाइजेशन का कंसेप्ट है, तो इस पे भी ये भी चीज़ें आप ऐड कर दोगे। कंक्लूजन दोगे आपकी इन सब फैक्टर्स पे जो आते हैं, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, ज्योग्राफिकल, जो हिस्टोरिकल फैक्टर है वो ये रिस्पॉन्सिबल है Political Culture को फॉर्मेशन करने के लिए। अब जो इम्पोर्टेंट आपका टॉपिक है वो है kinds of Political Culture, के कितने टाइप के होते हैं आपके Political Culture. सबसे पहले आपका था पेरोकियल Political Culture. पेरोकियल मतलब कि जिन्हें कोई लेना देना नहीं है Political Culture से, उन्हें कोई समझ ही नहीं है, कॉन्शियसनेस नहीं है। सब्जेक्ट Political Culture जो किसी के दबाव के अंदर Political Culture में है। पार्टिसिपेंट है जो इक्वली पार्टिसिपेट करे। मिक्सड है कि इन ऊपर वाले जो Political Culture इनका मिक्सचर है वो। बिसाइड ये सिविक कल्चर आ जाते हैं इनमें। आइडियोलॉजिकल का Political Culture किसी आइडियोलॉजी पे चल रहे हैं। होमोजीनियस Political Culture एक ही व्यू पॉइंट के साथ चल रहे हैं। फ्रेगमेंटेड डिफरेंट Political Culture, जैसे फ्रेगमेंटेड मतलब डिफरेंट व्यू पॉइंट्स है उनका, डिफरेंट अलग अलग है, हर पार्टी का चेंज होता रहता है। इंडिया का जैसे सेकुलर Political Culture है जिनका बिल्कुल ही अलग है secular political culture, modern political culture भी जैसे हम बोल सकते हैं। अब हम इन्हें डिटेल में डिस्कस करते हैं। पेरोकियल Political Culture क्या होता है आपका, देखो अब आ जाता है parochial political culture. Parochial political culture क्या होता है, ऐसे ऐसा कल्चर जिसमें नो पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस नहीं होती, उन्हें समझ नहीं होती, do not possess any knowledge about the political system से रिलेटेड कोई उन्हें नॉलेज नहीं होती। ये आपको ट्राइबल चीफ्स होते हैं, ट्राइबल एरियाज में आपको ऐसा कल्चर मिलेगा, parochial political culture. Subject political culture होता है, इज अ जनरल रूल है, it is found in colonies और आपको स्लेव कंट्रीज में मिलेगा। The people of such state do not take much interest नहीं लेते हैं इस पॉलिटिकल सिस्टम से, nor they put pressure on the government पे फॉर डिसीजन मेकिंग के लिए कोई प्रेशर भी नहीं डालते। पार्टिसिपेंट Political Culture तो ये आपको अमेरिका हो गया, ऐसी कंट्रीज में मिलेगा। American British culture of good example of participant political culture. यहाँ के लोग बड़े एक्टिव होते हैं डिसीजन मेकिंग में भी, देखो ना, play active role the political system and they play active role in process of decision making में। अच्छा, अब आपको नेम बाय नेम ही आपको समझ आ रहा है पार्टिसिपेंट Political Culture कि यहाँ के लोग बड़े पार्टिसिपेटरी होंगे अपने पॉलिटिकल सिस्टम से रिलेटेड।
Mixed political culture होता है जब एक दो का मिक्सचर कर देते हैं, such as parochial and subject political culture, parochial and participant political culture and such a political culture जिसे आप मिक्स्ड Political Culture कहते हो। In fact no country has a pure political culture, किसी कंट्री का प्योर नहीं होता है, वो किसी का मिक्सचर ही होता है। Every political culture has some characteristics of the subject political culture के भी होते हैं, पैरोकियल के भी होते हैं और पार्टिसिपेंट के भी होते हैं। सिविक कल्चर क्या होता है, मिक्सचर ऑफ सब्जेक्ट क्या है एंड पार्टिसिपेंट Political Culture का। सिविक मतलब आपके पास सब्जेक्ट Political Culture भी होएगा, आपको बस इनकी टर्म समझ रहे हैं आप, बाकी आप कर लोगे। सब्जेक्ट का भी इंक्लूड होएगा इसके अंदर और पार्टिसिपेंट का भी इंक्लूड होगा, तो आपका ये सिविक कल्चर बन जाएगा। उसके बाद आपका आइडियोलॉजिकल Political Culture जो एक किसी आइडियोलॉजी पे बेस्ड है, जैसे आप चाइना की बात करोगे कम्युनिज्म पे बेस्ड है, वो सोशलिज्म कंसेप्ट अडॉप्ट कर रहा है, तो वो आइडियोलॉजिकल Political Culture जो है। होमोजीनियस है जो यूनानिमस है, एक मत है, मतलब कि एक ही उनका कल्चर को एग्जिस्ट कर रहे हैं, वो एक ही बिलीफ सिस्टम को एग्जिस्ट कर रहे हैं। In such a state political objectives और मेथड है जो उनके अचीवमेंट को यूनानिमस होते हैं। यहाँ तक कि जो अपोजिट पार्टी है, फॉर एग्जांपल जो अपोजिशन जो होती है वो भी अपोज नहीं कर रही होती, क्रिटिसाइज नहीं करती है रूलिंग पार्टी को। देखो यहाँ लिखा, do not criticise the ruling party for the sake of criticism. In such state में majority of the people exhibit unanimous about their work of welfare के लिए। उसके बाद फ्रेगमेंटेड Political Culture होता है, जैसे इंडिया का है, डिफरेंट व्यूज है यहाँ, antithesis of homogeneous. Homogeneous political culture का बिल्कुल अलग है, जैसे इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, Bangladesh, Sri Lanka are example of fragmented political culture. यहाँ डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ पीपल, इनके डिफरेंट वैल्यूज होती हैं। फ्रेगमेंटेड मतलब कि अलग, heterogeneous type. Secular political culture होता है जो एक रीजनिंग पे डिपेंड करता है, एक ऑब्जेक्टिव पे डिपेंड करता है कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर और लॉजिकल होता है ये view point of idea, but the basis of their view point is logic and reasoning. Secular जहाँ आ जाएगा लॉजिक और रीजनिंग आ जाएगा वर्ड। उसके बाद यही बोला कि सेकुलराइजेशन कैसे हो रहा है, अब लॉजिक पे कैसे चल रहा है Political Culture, ये सब कुछ है, आप ये देख सकते हो। वही रिपीटिशन है सारे पॉइंट्स की। फीचर्स कौन कौन से हैं सेकुलराइजेशन के, प्रैग्मेटिक एंड एम्पेरिकल ओरिएंटेशन हो रही है कि आप लॉजिक पे चल रहे हो, प्रैक्टिकलिटी पे आप अडॉप्ट कर रहे हो, पॉलिटिकल अवेयर है वहाँ के लोग, रैशनल है मतलब कि लॉजिक और प्रैक्टिकल है उन पॉलिटिकल एक्शंस में। वो यूनिवर्सल रूल्स देखते हैं, the orthodox irrational backward custom replace हो जाते हैं, बैकवर्ड कस्टम्स को नहीं वो अडॉप्ट कर रहे हैं। फ्री बार्गेनिंग एटीट्यूड्स होते हैं फील्ड ऑफ पॉलिटिक्स में, and every individual is guided profit and loss and his give and take में, ठीक है। डिफरेंशियल पॉलिटिकल स्ट्रक्चर डिफरेंट है। अब देखो सेकुलर Political Culture है वो अपोजिट है आइडियोलॉजिकल Political Culture से। एक आइडियोलॉजी होती है कि जैसा आपने सोच रखा है दिमाग में, जैसे आपकी धारणा है, आप उसी अडॉप्ट करो। कम्युनिज्म में ये बोल दिया कि सोशलिज्म में ये बोल दिया कि वेलफेयर तो वेलफेयर, जैसे मर्जी करके वेलफेयर, ठीक है। सेकुलर में आप लॉजिक देखोगे, आप प्रॉफिट लॉस को समझोगे, आप अपना देखोगे यहाँ हानि हो रही है आपको, यहाँ लाभ हो रहा है, वो आप एकदम अंधाधुंध नहीं चलोगे। आप जहाँ आपको समझने की जरूरत है आप सम-, संभलोगे। तो ये रैशनल और लॉजिक बेस पे चलता है सेकुलर Political Culture. ये आपका देखो, ये बोलते हैं सेकुलर Political Culture कैसे बनता है, एजुकेशन से बनता है, रेडियो टेलीविजन से बनता है। सेकुलर अगर प्रेस होएगी, सेकुलर प्रेस का मतलब कि इंडिपेंडेंट प्रेस होएगी, यहाँ से आपको बनेगा जिनके व्यूज़ बिल्कुल इंडिपेंडेंट होंगे, लॉजिकल होंगे। ये नहीं कि अब एक पार्टी से आपने पैसे खा लिए हैं तो उसी का ही आप न्यूज़ दिखाया जा रहे हो पूरा दिन, ऐसी ये सेकुलर प्रेस नहीं होती है। Types of political system, different political system होते हैं, यहाँ से आपको ये पता लगेगा। उसके बाद आपका आता है ये, दो मिनट वेट अ सेकेंड, एजुकेशन है, हाँ सेकुलर प्रेस हो गया, टाइप ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम से आपको पता लग जाएगा। सेकुलर स्टेट, अगर स्टेट ही सेकुलर होएगी तो वहाँ का कल्चर भी सेकुलर होगा। अगर स्टेट ही आइडियोलॉजिकल बेस पे बनी हुई है तो आप वहाँ सेकुलर Political Culture नहीं लेके आ सकते हो। सोशल और इकोनॉमिक इक्वालिटी के बारे में बात करते हैं, ये साइंटिफिक एंड देखो टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस के बारे में बात करते हैं। ये साइंटिफिक मेथड अडॉप्ट करें, आपने ये देखना है। पॉलिटिकल पार्टीज भी यहाँ की इस तरीके की होंगी, significant development of secular political culture. Pressure group जो इंटरेस्ट ग्रुप बनेंगे वो भी इसी तरीके के बनेंगे। उसको इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन की ये बात करेंगे, ग्लोबलाइजेशन की ये बात करेंगे, वेस्टर्नाइजेशन की बात करेंगे, सेकुलराइजेशन की बात करेंगे। ये जो ये Political Culture वाले होंगे, सेकुलर Political Culture वाले जो होंगे। उसके बाद देखो ये बोलते हैं इंपॉर्टेंस क्या है और कंसेप्ट क्या है Political Culture का, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, क्यों ज़रूरी है, क्या रेलेवेंस क्या है इसकी पॉलिटिक्स में। ये देखो एक पॉलिटिकल साइंस को एक रियल सोशल साइंस बनाता है। रियलिटी मतलब कि आपको रियलिटी पता लग रही है, आप डिफरेंट डिफरेंट व्यू पॉइंट्स को समझ रहे हो, डिफरेंट कंट्रीज को आप पढ़ रहे हो, कंपैरिजन कर रहे हो आप एक पॉलिटिकल सिस्टम का अलग, तो आप एक थ्योरेटिकल सब्जेक्ट से निकल के आप कैसा सब सब्जेक्ट इसे बना रहे हो, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट बना रहे हो। आप देख रहे हो, आप इंडिया का कंपैरिजन अमेरिका से कर रहे हो, अमेरिका का चाइना के साथ कर रहे हो, चाइना का रशिया के साथ कर रहे हो, इनका Political Culture को समझ रहे हो, वहाँ के लोगों का समझ रहे हो, तो ये आप एक इंटरेस्टिंग स्टडी बना रहे हो। तो क्या बना रहे हो, रियल सोसाइटी के बारे में, रियल सोशल साइंस बन रही है। The study of political science has become practical, देखो वही बात है, सेकंड पॉइंट प्रैक्टिकल बन रही है, इंक्रीज कर रहा है, देखो स्कोप बढ़ा रहा है, आप सिर्फ सब्जेक्टिव नहीं पढ़ रहे हो, ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिविटी देख रहे हो, लॉजिक देख रहे हो, रीजनिंग देख रहे हो, तो ये क्या है, स्कोप बढ़ा रहा है उसका। मेजरिंग रोड टू जज the success and failure of political system.
आपको ये पता लगता है कि ये Political Culture है, ये पॉलिटिकल सिस्टम है, ये क्यों फेल है, ये कंट्री क्यों इसकी प्रोग्रेस गिरी हुई है, ये क्यों इतना प्रोग्रेसिव हो रहा है, अमेरिका क्यों इतना पावरफुल बन रहा है, जो दूसरी कंट्रीज है श्रीलंका नेपाल है वो अभी क्यों डेवलपिंग के इरा में है, वो कुछ ऐसी कंट्रीज हैं अभी अंडर डेवलप्ड है वो क्यों है, उनके लोगों का बिलीफ क्या है। तो आपको सक्सेस और फेलियर पता लगती है इससे। Political science has become a dynamic subject, changing subject बन गया, आपको डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देखने को मिले, डायनामिक बन गया ये। Helpful in knowing the diversity in human nature. देखो आप different countries, different human beings, different culture and their different political socialization होगी तो डिफरेंट Political Culture बन जाएगा उनसे उन, इन सब का। तो ये आप डाइवर्सिटी डिफरेंट पढ़ रहे हो आप इसको, आपने इसको समझना, आपको मटेरियल तो कहीं से भी मिल जाएगा, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप कुछ भी कर सकते हो, आगे आप कोई भी पेपर अटैम्प्ट कर दो आप। Combination of macro and micro study का कॉम्बिनेशन है, छोटे से लेके बड़े लेवल पर आप पढ़ते हो। Helpful to know the reason of political decay, कि ये पॉलिटिकल डिके क्यों हो रहा है आपको यहाँ पता लगेगा, रीजंस पता लग जाते हैं आपको। Helpful in bringing progressive political change, political change लाने में भी बहुत ज़्यादा ये हेल्प करते हैं। आपको पता लगे ना पॉलिटिकल डिके पहले क्यों इतना सिस्टम ऐसा था, आज हम डेमोक्रेसी को अडॉप्ट करें मोनार्की को छोड़ के, हमें पता है इसके क्या हानियाँ थी इस सिस्टम की, वो डिक्टेटरशिप की क्या हानियाँ थी, इसलिए हमने डेमोक्रेसी पे, अब डेमोक्रेसी की क्या हानियाँ थी हम उस दूसरे उस पर आ जाएंगे, कल्चर पे आ जाएंगे। तो ये क्या डायनेमिक के साथ साथ प्रोग्रेस करता है। Basis of making distinction among political system से आप इस, अगर आप पढ़ोगे नहीं डिफरेंट कंट्रीज को, आप कैसे उनमें डिफरेंट निकालोगे कि कैसे वो दूसरी कंट्री अलग है। आप कंपैरिजन जब तक नहीं करोगे आपको डिफरेंस नहीं पता लगेगा। तो ये डिस्टिंक्शन का भी काम करता है, ये इनरिच करता है लिटरेचर ऑफ Political Science को। आप डिफरेंट डिफरेंट जब चीज़ों को पढ़ोगे, आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें लिखोगे तो आगे वाली पीढ़ी आपकी डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें वो बुक्स को पढ़ेगी, इससे आपके लिटरेचर भी इनरिच होगी Political Science की। अब आपके पास है criticism of the concept of Political Culture, कि क्या क्रिटिसिज्म है। देखो ये कहते हैं कि नॉट अ करेक्ट क्रिटिसिज्म जो भी हो, आपने इंपॉर्टेंस देखनी है इसकी। क्रिटिसिज्म इसके जो पॉइंट है वो क्या है, not a correct barometer to know the behaviour of man. वो कहते हैं बिहेवियर ऑफ मैन को समझने के लिए करेक्ट बैरोमीटर नहीं है। क्यों नहीं है डिफरेंट, कहते हैं रियल बिहेवियर हम नहीं अंडरस्टैंड कर सकते, रियल बिहेवियर क्या है मैन का, इसलिए बोलते हैं कि मैन क्या है एक सोशल एंड रैशनल बीइंग है and his behaviour is not static, वो चेंजिंग होता रहता है with the passage of time, इसलिए बोल रहे हैं। सेकंड है कि एम्बिगस कंसेप्ट है, ये कोई रोड नहीं है मेजर करने के लिए Political Culture of different countries. ये सेकंड पॉइंट क्या है, ये एम्बिगुअस कंसेप्ट बोल रहे हैं क्रिटिसिज्म में। Difficulty to draw a line between general culture and Political Culture में हम डिफरेंस कैसे निकाल सकते हैं, कहते हैं ये उसी का ही हिस्सा ही है, जनरल कल्चर में से निकला है ना उसका पार्ट ही हमने आगे पढ़ा है, तो इसलिए हम डिस्टिंक्ट नहीं कर सकते, उनमें एक लाइन नहीं बना सकते हैं। क्यों नहीं बना सकते? देखो political culture is a sub culture of general culture, जैसे in fact is not only difficult but also impossible to draw line of demarcation.
ये बात बोल दी गई है। फोर्थ है it is not a new concept, ये कोई नवा कंसेप्ट नहीं है। The critics are of the view, जो इसके क्रिटिक्स हैं वो देखते हैं जो Political Culture एक नवा कंसेप्ट नहीं है, rather it is an old wine in a new bottle, कि एक पुरानी वाइन है नवी बॉटल में डाल दिया गया है। Previously we use to discuss political environment, इसे हम बोलते थे पॉलिटिकल कैरेक्टर बोलते थे विद इन द स्कोप और subject of political science, but अब इसका नाम चेंज करके हमने Political Culture कर दिया। तो इसलिए ये बोल रहे हैं कि ऐसे आपको क्वेश्चन भी आता है कि Political Culture is a old wine in a new bottle, ऐसा अगर आपको क्वेश्चन आ गया तो आपने इंपॉर्टेंस के साथ साथ इसके क्रिटिसिज्म, मतलब कि वो आपको बोल रहा है कि इसका क्रिटिसिज्म करो, तो आपने क्रिटिसिज्म सब एक कभी क्वेश्चन डायरेक्ट आया था कि क्रिटिकली इवैल्यूएट Political Culture, तो आपने सब कुछ समझाने के बाद क्रिटिसिज्म लिखना होता है। अगर आपके पास ऐसा नहीं आया क्रिटिकली इवैल्यूएट, आपके पास ऐसा क्वेश्चन आया था Political Culture is a old wine in a new bottle, मतलब कि आपसे क्रिटिसिज्म आ रहा है कि पुराना कंसेप्ट है, ठीक है। Previously we use to discuss political environments और पॉलिटिकल, आपने लिखोगे ये न्यू कंसेप्ट नहीं है, पुराना कंसेप्ट है, आपने इसके करेक्टरिस्टिक्स बताने हैं, यहाँ इंपॉर्टेंस भी बतानी है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स बताने हैं आपने थोड़े थोड़े फटाफट, और उसके बाद इसका क्रिटिसिज्म, ये सब कुछ। ये आज हमने चैप्टर कंप्लीट कर लिया। आप ये देख सकते हो कि ये देखो वेरी इंपॉर्टेंट है question, what do you mean by Political Culture, इसके डिफरेंट काइंड्स, आप इसमें करेक्टरिस्टिक्स भी ऐड करोगे काइंड्स के साथ साथ, और जो काइंड्स हैं आप उसे विद एग्जाम्पल समझाओगे। ये देखो आप डिफरेंट यूनिवर्सिटी में आ रहा है, Punjabi university, Punjab university, Guru Nanak Dev ji university में कैसे कैसे डिफरेंट डिफरेंट पीरियड्स में आया है, ये देख सकते हो आप। तो आज हमने डिस्कस कर लिया है चैप्टर अपना fourth, which is named as Political Culture. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you very much.